अस्सलाम आज मैं आपके साथ paneer paratha की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसमें बहुत सारा पनीर होगा और साथ में हरी चटनी हम बनाएँगे और गर्मा गर्म हम इसे सर्व करेंगे बटर के साथ। तो चलिए बनाते हैं ये रेसिपी। paneer paratha बनाने के लिए मैंने एक कप ले लिया है भर कर गेहूँ का आटा। तो ये मेजरिंग कप से मैं आपको बता रही हूँ और साथ में ये वन फोर्थ कप मैंने ले लिया है मैदा। ज़्यादा मैदा हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, गेहूँ का आटा हमने ले लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार और तेल ऐड कर देंगे एक टीस्पून। तेल ऐड करने से जो पराठा है वो बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और तेल डालने के बाद हम सारी चीज़ें पहले हाथों से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। जब तेल को हमने आटे में मिक्स कर लिया, उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएँगे और आटे को गूंद लेंगे। जैसा हम नॉर्मल आटा गूंदते हैं मीडियम, उसी तरीके से हमने आटे को गूंद लेना है। ना ज़्यादा हार्ड रखना है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट। तो ये देखिए आटा मैंने गूंद लिया है। तो अब हम इसे थोड़ी देर के लिए रेस्ट होने रख देंगे। तो यहाँ पर आटे के ऊपर हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। तो ये तेल लगाने के बाद मैंने ढककर रख दिया है। तेल लगाने का वीडियो आया नहीं है। अब यहाँ पर मैंने ले ली है चटनी के लिए आधा कप पुदीना, एक कप हरा धनिया, दो लहसुन की कलियाँ, एक हरी मिर्च और आधा नींबू का रस। तो ये सारा मिक्सर जार में हमने डाल दिया है। जो नींबू का रस हमने लिया है वो भी डाल देंगे। अगर आप ज़्यादा तीखी पसंद करते हैं चटनी तो आप हरी मिर्च की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। वन फोर टी स्पून ऐड कर देंगे ज़ीरा, नमक ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार। थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे पानी और इसकी चटनी इस तरह से देखिए हम तैयार कर लेंगे। तो ये हमारी चटनी भी तैयार हो गई है पराठे के साथ सर्व की जाने वाली। और ये मैंने अब ले लिया है पनीर 250 ग्राम। तो पनीर को अब हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा कट कर लेंगे और इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे, या आप इसे ग्रेट कर ले तो वो अच्छा फैलेगा भी और उसके कोई छोटे छोटे टुकड़े आएँगे भी नहीं। या इस तरह से आप इसे पूरा चूरा कर ले। तो मैं पहले थोड़ा थोड़ा कट कर रही हूँ और फिर हम इसे इस तरह से मैश कर देंगे। पनीर क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है, होता है तो आसानी से वो मैश तो हो ही जाएगा, लेकिन अगर आप ग्रेट कर लेंगे तो वो पूरा अच्छे से मैश हो जाएगा। तो ये पनीर को मैंने इस तरह से मैश कर लिया है, ये देखिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, वन फोर टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टी स्पून गरम मसाला पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। और साथ में ऐड करेंगे प्याज। तो यहाँ पर मैंने ऐड कर दी है एक टेबलस्पून बारीक कटी हुई प्याज, दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई। साथ में ऐड कर देंगे हरा धनिया बारीक कटा हुआ और सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने एकदम ज़्यादा मसाले इस्तेमाल नहीं किए हैं। हरी मिर्च हमने ऐड किया है, इसलिए मैंने लाल मिर्च पाउडर का कम इस्तेमाल किया है, उससे वो तीखा हो जाएगा। और अगर आप ज़्यादा और तीखा पसंद करते हैं तो आप लाल मिर्ची या हरी मिर्ची की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। तो ये देखिए सारे मसाले डालकर मैंने पनीर में मिक्स कर लिया है। और ये आटे को जो हमने रख दिया था उसे अब हम तेल डालकर थोड़ा सा और गूंद लेंगे। तो ये तेल लगा लिया है मैंने आटे के ऊपर और अब हम इसे फिर से गूंद लेंगे ताकि आटा और अच्छे से सॉफ्ट हो जाए।
ये देखिए, अब हमारा आटा पराठे के लिए बिल्कुल तैयार है। तो ये हम अब इसका आटे का गोला ले लेंगे। पराठे के लिए थोड़ा सा आप रोटी के लिए जितना लेते हैं उससे थोड़ा बड़ा ले, क्योंकि पराठा थोड़ा मोटा होता है और अच्छे से उसमें फीलिंग भी आनी चाहिए। तो अब हम आटे का पहले गोला तैयार कर लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए, आटे का गोला हमने तैयार कर लिया है। अब हम इसे पहले थोड़ा बेलेंगे। तो यहाँ पर हम सूखा आटा लगा लेंगे और थोड़ा बेल लेंगे। तो ये सूखा सूखा आटा मैंने लगा दिया है और अब मैं इसे बेल रही हूँ। तो थोड़ा सा बेलने के बाद अब हम इसमें भर देंगे जो हमने पराठे की फीलिंग तैयार कर ली है वो। तो वो रख देंगे इस तरह से। अच्छी हमें फीलिंग भरना है, सब तरफ पनीर जाना चाहिए। तो ये देखिए मैंने थोड़ा ज़्यादा भरा है और मोटा भी है। तो देखिए इस तरह से आपको दबाते जाना है और घुमाते जाना है ताकि हमारे पराठे में हर जगह पे अच्छे से फीलिंग आ जाएँगी। तो पहले और फटेगा भी नहीं। तो ये देखिए मैं दबाते जा रही हूँ और घुमाते जा रही हूँ ताकि वो अच्छे से पैक हो इस तरह से। एक हाथ से आप दबाते जाए, एक हाथ से घुमाते जाए, इस तरह से जो ऊपर का एक्स्ट्रा आटा रहेगा उसे हम निकाल देंगे। ये देखिए, तो ये एक्स्ट्रा जो था वो मैंने निकाल दिया है। अब इसे हम गोल कर लेंगे और सूखा आटा लगाकर पहले हम हाथों से इस तरह से प्रेस करके सारी जो अंदर की फीलिंग है वो फैला लेंगे। पहले थोड़ा आपको ऐसी हाथों से इस तरह से करना है ताकि आपका पराठा जो है वो एकदम सब तरफ जो फीलिंग होती है वो पहुंच जाएगी और हल्के हाथों से हम इसे बेलेंगे, क्योंकि पराठे के अंदर हमने फीलिंग थोड़ी ज़्यादा भरी है तो हमें हल्के हाथों से बेलना है। ये देखिए, जैसे आप देख रहे हैं अंदर आपको फीलिंग भी दिख रही होगी। तो पराठा बेलने के बाद हम तवा गरम करने रख देंगे, उस पर थोड़ा सा घी डालेंगे और पराठे को हम यहाँ पर सेक लेंगे। तो देखते हुआ है क्या, मीडियम फ्लेम पर ही हमें सेकना है, एकदम हाई फ्लेम पर हम नहीं सेकेंगे। तो ये अभी हुआ नहीं है, फिर से हम देखेंगे। हल्के हल्के देखिए अब गोल्डन मार्क्स इस पर आ गए हैं। तो हम पलट लेंगे पराठे को और दोनों तरफ से हम इसी तरीके से सेकेंगे। तो पहले मैं यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर घी डाल रही हूँ, क्योंकि पराठा घी डालने के बाद सिक जाता है अपने आप ही। तो एकदम हमें गोल्डन स्पॉट नहीं लाना है, वरना फिर वो जला हुआ दिखेगा। तो जब इस तरह से हम ऊपर घी अप्लाई कर लेंगे तब पराठे को पलट लेंगे। तो ये हमने पराठे को पलट लिया है और दूसरी तरफ भी हम यहाँ पर घी लगा लेंगे और इसे दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन मार्क्स आने तक सेक लेंगे। बहुत ही मज़ेदार ये पनीर पठा, पराठा बनकर तैयार होता है। आप इसे नाश्ते में सर्व करें या लंच में अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं। और बहुत ही मज़े का हेल्दी पनीर बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो ये देखिए हमने अच्छे से सेक लिया है। जिस तरह से स्ट्रीट फूड में आपको पराठास मिल जाते हैं पनीर के, उसी तरह से बिल्कुल इसका टेस्ट आएगा, क्योंकि हमने साथ में हरी मिर्च भी पीसी है, चटनी भी तैयार की है। तो ये देखिए हमारा पनीर का पराठा तो बनकर तैयार है। तो हम इसे गर्मा गर्म अब कर लेंगे सर्व। तो बाकी के भी सारे पराठे हमने इसी तरीके से बना लेना है।
तो आप चाहे तो इसे कट करके सर्व करें इस तरह से, या फिर आप इसे डायरेक्ट सर्व करें गर्मा गर्म बटर के साथ। तो यहाँ पर ये मैं कट करके भी आपको दिखा देती हूँ। अंदर की फीलिंग देखिए जो पनीर की हमने भरी थी वो, और बहुत ही गर्म है ये पराठा। दूसरा भी पराठा मैंने तैयार कर लिया है, वो भी हम इस पर रख देंगे। साथ में हम इस पर डाल देंगे बटर, और गरम-गरम पराठे पे बटर जो है वो मेल्ट होने लग गया है। साथ में हम इसमें चटनी मैंने ले ली है, तो ये मैं आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ। और ये देखिए मज़ेदार paneer paratha. तो आप भी घर पर इसी तरीके से पराठा बनाएं, आपके भी पराठे एकदम परफेक्ट बनेंगे। और साथ में ये बनाएं हरी चटनी। तो ये हम ऊपर साथ में लगा लेंगे थोड़ा सा बटर और मज़ेदार paneer paratha. सारे पराठे को देखिए मैंने इसी तरीके से बना लिया है, एकदम परफेक्ट और बहुत ही टेस्टी। पराठे के साथ बटर बहुत ही अच्छा लगता है, तो हर बार मैंने इस पर रख दिया है गर्मा गर्म पराठे के ऊपर बटर, ताकि वो मेल्ट हो जाए। ये देखिए इस तरह से, ऐसे भी मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ जो अंदर की फीलिंग है, क्योंकि ये पराठा भी बहुत गर्म है। गरम गरम मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए हर तरफ फैली है, ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ बीच में ही है, सारी तरफ ये फीलिंग जो है वो फैल गई है। देखिए अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपको ये paneer paratha की रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, और आप भी इसी तरीके से ये paneer paratha ज़रूर बनाएं और गर्मा-गर्म सर्व कीजिएगा आप इसे चटनी के साथ या फिर सॉस के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। Thanks for watching, have a good.